हेलो दोस्तों, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं Krystalall Study channel पर। तो चलिए आज हम जानेंगे हिस्ट्री जो सब्जेक्ट है जो CueT में आता है कहीं ना कहीं, उसका क्या सिलेबस रहता है और उसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं ताकि हमारे दो सौ में से दो सौ मार्क्स आ सकें। तो ये जो लेक्चर रहने वाला है बच्चों, ये हमारा रहने वाला है हिस्ट्री CueT सिलेबस पर, उसके डिस्कशन पर और उसका ओवरव्यू टोटल हम देखेंगे कैसे क्या आता है। और my self Pushpendra Singh और मैं आपको एजुकेट करूंगा हिस्ट्री Krystalall प्लेटफॉर्म पर। तो चलिए अब हम कुछ चीज़ें जानते हैं कि हिस्ट्री में क्या क्या रहता है। अगर देखा जाए तो हिस्ट्री को अगर बांटना है, अगर पेपर में देखना है आपको हिस्ट्री, तो हिस्ट्री कहीं ना कहीं टू कंपोनेंट्स में बांटी गई है। और इसमें अगर हम देखें तो टू कंपोनेंट्स जो हैं, सबसे पहला आ जाता है हमारे पास जनरल टेस्ट। अब जनरल टेस्ट में कहीं ना कहीं ऐसे अलग से आपको नहीं दिया गया है कि हाँ हिस्ट्री है ये और हिस्ट्री का ये सिलेबस है। आपको इस तरह दिया गया है कि जनरल टेस्ट में एक आता है जीके करके, जीके एंड जनरल अवेयरनेस, तो कहीं ना कहीं उसका एक हिस्सा है हिस्ट्री। और जिससे अगर आपके अगर देखा जाए तो यहाँ पर बीस क्वेश्चंस आते हैं, उनमें से चार से पांच जो होता है वो हिस्ट्री को कवर करता है। तो इस चीज को भी मैं ही कवर करूंगा और इसका जो सारा सिलेबस होगा आज हम इसको भी डिस्कस करेंगे। और कहीं ना कहीं जो एक इंपॉर्टेंट रहता है कि हाँ CueT डोमेन का एक पेपर होता है हिस्ट्री। अब वहां पर क्या होता है कि बच्चों वहां पर दो टू हंड्रेड मार्क्स का एक पूरा पेपर ही होता है हिस्ट्री का, ठीक है। और जिसमें जो भी पैटर्न है मैं आपको अभी आगे डिस्कस कर दूंगा या सारी चीजें। तो ये हमारा हो गया हिस्ट्री का ओवरव्यू। और हम आगे देखते हैं थोड़ा बहुत कि हाँ कैसे क्या सिलेबस आता है और क्या नहीं आता है। तो देखिए ये जो आपको सिलेबस दिख रहा है ये हमारा है जनरल टेस्ट का जो हिस्ट्री में सिलेबस रहने वाला है। तो अराउंड अगर मैंने हिस्ट्री को बांटा है तो देखिए हिस्ट्री को अगर आप बांटते हैं तीन हिस्सों में बांट सकते हैं। सबसे पहला हमारा होता है सबसे पहला हमारा होता है एंशिएंट हिस्ट्री। सेकंड आपके पास कहीं ना कहीं आएगा मिडिवल हिस्ट्री। मिडिवल के बाद आपके पास आएगा बेटा मॉडर्न हिस्ट्री। और मॉडर्न के बाद कुछ चीजें खास करके जो CueT जनरल टेस्ट में आता है वो मिसलेनियस होता है, लाइक कहीं हो गया बैटल की डेट्स आ गई या फिर कोई इंपॉर्टेंट इवेंट जो हुआ है हिस्ट्री का वो आ गया, तो उन चीजों को अलग से हम लोग कवर करेंगे। तो ये जो सारी डिविजन्स है मैंने आपके सामने करी हैं, ये कहीं ना कहीं CueT जनरल टेस्ट में आती हैं। इसको आप प्लीज कंफ्यूज मत कीजिएगा कि जो CueT जनरल टेस्ट होता है वो अलग है और जो CueT का हिस्ट्री का जो डोमेन एक ऐसा सब्जेक्ट जो है एक डोमेन होता है जो हिस्ट्री का होता है, वो भी मैं ही आपको पढ़ाऊंगा। तो आगे हम चलते हैं और चीजें देखते हैं कि क्या क्या रहता है। देखिए हिस्ट्री का अगर हम सिलेबस देखेंगे एंशिएंट हिस्ट्री में, तो एंशिएंट हिस्ट्री में हम मैंने जो टोटली इसको डिवाइड किया, जो हमने देखा, हमारी टीम ने देखा कि हाँ कैसे एमसीक्यूज आते हैं, क्या आते हैं कहीं ना कहीं। और ये टेन टॉपिक्स होते हैं, टेन टॉपिक्स में हमने पूरा एंशिएंट हिस्ट्री को कवर कर दिया। और अगर आप देखेंगे तो जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं मोस्टली वहां पर ये सारा यही से, सेम सिलेबस रहता है, लेकिन वहां पर जो कंटेंट रहता है वो आपका ज़्यादा रहता है, वहां पर आपको और डीपली पढ़ना पड़ता है। लेकिन अगर आप CuET के बारे में पढ़ेंगे तो CuET में बेटा देखो कैसे फर्क आ जाएगा। अगर आप यहाँ पर देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में वो डायरेक्टली इस तरह छोटे मोटे सवाल पूछेगा कि आ, आ, सबसे पहली साइट कौन सी थी जिसको डिस्कवर करा गया। तो ये बहुत आसान सवाल रहता है जिसको कहते हैं हड़प्पा। और हड़प्पा क्यों रखा गया, हड़प्पा इंडस वैली सिविलाइजेशन का दूसरा नाम क्या है, तो उसको आप कह दोगे कहीं ना कहीं हड़प्पन सिविलाइजेशन। ऐसा क्यों? क्योंकि सबसे पहले जो खोज करी गई थी साइट वो थी हड़प्पा। तो इसी इसी तरह के छोटे मोटे सवाल जो होते हैं कहीं ना कहीं हिस्ट्री से आते हैं CuET के जनरल टेस्ट में, और इसको आपको इतना डीपली नहीं पढ़ना होता है। तो अगर मैं एक एक क्लासेस भी इनकी लूँ तो अराउंड मैं आपको ट्वेल्व से थर्टीन क्लासेस में पूरा ये कंप्लीट करा सकता हूँ एंशिएंट को। इसी तरह आप अगर देखें कि ये देखिए मिडवल इंडिया, अब मिडवल इंडिया में भी हमारी ऑलमोस्ट एट टॉपिक्स हैं। तो ये मिडवल इंडिया खास करके ज़्यादा नहीं आता। यहाँ से अगर देखा जाए तो भक्ति हो गया, आ, सूफी मूवमेंट हो गया, या फिर दिल्ली सल्तनत से हो गया, कुछ कुछ सवाल आ जाते हैं। और बाकी विजयनगर एम्पायर से थोड़ा बहुत आता है और बहुत ज़्यादा नहीं आता यहाँ से। मेनली फिर आता है हमारा मॉडर्न इंडिया। अब मॉडर्न इंडिया में देखिए क्या क्या आ सकता है, मेजर जो मूवमेंट्स हुए कहीं ना कहीं बेटा ये सवाल तो आता ही है कि जो मूवमेंट्स हुए हैं वो कब हुए हैं, कौन से साल में हुए हैं, आपको पूछ लेगा। अब देखिए सवाल कैसे पूछेगा, अगर आपको CuET जनरल टेस्ट में अगर वो सवाल पूछता है आपसे तो वो कुछ इस तरह पूछेगा कि बताइए चौरी चौरा इंसिडेंस, चौरी चौरा इंसिडेंस कौन से साल में हुआ, तो आप इसका आंसर डायरेक्टली दे सकते हैं नाइनटीन ट्वेंटी टू। और ये ये भी नहीं पूछेगा और डीप में जाके कि फरवरी में हुआ या कब हुआ, ये आपसे सिर्फ साल पूछ लेगा। तो ये है इसका कहीं ना कहीं CuET जनरल टेस्ट का। और मैं आपको हिस्ट्री पढ़ाऊंगा, बाकी एक और हमारे साथ चलेगा जीके जीएस की जो सीरीज होती है मैं वो आपको कराऊंगा कवर। बाकी जो सब्जेक्ट हो जाते हैं जैसे ज्योग्राफी का कुछ आता है कंटेंट, या फिर हमारे पास हो गया इकोनॉमिक्स का, तो उसके लिए आपके पास अलग अलग टीचर्स हमारे टीम में हैं, Krystalall टीम में, वो आपको उन चीज़ों को कंप्लीट कराएंगे। तो आप ये देख सकते हैं कि अराउंड मान के चलिए अगर टेन टॉपिक्स वहाँ हैं एंशिएंट में, एट टॉपिक्स हमारे पास यहाँ पर मिडिवल में है और टेन टॉपिक्स हमारे पास यहाँ मॉडर्न में। तो आपको इनको इतना डीपली नहीं पढ़ना है, क्योंकि अगर आप देखेंगे सिलेबस तो मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप देखेंगे एस एस सी का सिलेबस या फिर कोई और भी जो कंपटीशन होता है, सेम यही यही सिलेबस होता है। और खास करके हिस्ट्री जो CuET जनरल टेस्ट ये कौन पढ़ता है, ये बच्चे वो पढ़ते हैं खास करके जो बी एच यू में एडमिशन लेना चाहें या फिर लखनऊ यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहें या ए यू में एडमिशन लेना चाहें, तो इनके लिए बहुत ज़्यादा रामबाण साबित होने वाला है। और आप ज़रूर हमसे जुड़िए और देखिए कि कैसे सर लोग आपको ये पढ़ाते हैं चीज़ें। बाकी अब देखिए मिसलेनियस में अगर आपको मिसलेनियस कवर करना है तो देखिए क्या क्या हो सकता है, इंपॉर्टेंट डेट्स हो सकती हैं। जैसे कि अब आपको यहाँ पूछ लेगा कि first battle of first बैटल ऑफ तरायन ये कहाँ हुआ था? तो अगर आपको देखो बच्चा ये काफ़ी आसान सवाल है और ये आता है कि इलेवन नाइन्टी वन में हुआ, फिर सेकंड बैटल ऑफ तरायन हुआ इलेवन नाइन्टी टू में। तो इस तरह इस तरह के सवाल ये पूछता है ज़रूर कि हाँ कौन सा बैटल कब हुआ, खास करके जो तीन बैटल्स है, पानीपत की तीन बैटल, या फिर हो गया जो ब्रिटिशर्स के साथ हमारे बैटल हुए, बैटल ऑफ प्लासी हो गया, बैटल ऑफ बक्सर हो गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बैटल्स हैं जो आते ही आती हैं। और देखिए कुछ हमारे हो गए यहाँ पर, जैसे रिफॉर्म्स का क्या आए गए, चार्टर एक्ट कौन कौन से लाए गए, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट में क्या क्या पास हुआ था, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स किसे कहा जाता है, क्यों कहा जाता है, और इसी तरह के सारे सवाल आएंगे। और मैं आपको जरूर सारे सवाल कराऊंगा कि अब देखिए इंपॉर्टेंट सेइंग्स में क्या आ सकता है। ये काफ़ी जो हमारे इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं, खास करके जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ होती हैं उनका ही आता है। और इसमें अगर आप देखेंगे तो कौन कौन हो सकता है, देखिए महात्मा गांधी हो गए, गांधी जी हो गए हमारे साथ, उसके बाद नेहरू जी का आ जाता है थोड़ा बहुत कि उन्होंने कुछ चार्टर्स को क्या कहा था, क्या स्लोगन दिए थे। सुभाष चंद्र बोस हमारे साथ हो गए, इनका कहीं ना कहीं आता ही आता है। भगत सिंह का आता है। तो ये कुछ चार पांच ऐसे लोग हैं जिनके जो कोट्स होते हैं, जो उनकी सेइंग्स होती है, वो कहीं ना कहीं डायरेक्टली आ जाता है। तो इसको भी हम पढ़ाएंगे आपको, ये सारी चीज़ें कवर करेंगे। तो ऑलमोस्ट तीस से चालीस लेक्चर्स में मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ बेटा कि आप हिस्ट्री से एक भी सवाल गलत नहीं करेंगे CuET में, एक भी सवाल आप गलत नहीं करेंगे। और जो मैं special G K G K G K G S series लाऊंगा उसमें भी आपको बहुत हेल्प मिलेगी, जो कि आपको क्लियर करने में मदद करेगा क्या, CuET जनरल टेस्ट का पेपर, CuET जनरल टेस्ट का पेपर। और इसका जो पैटर्न रहता है बड़ा आसान पैटर्न है कि हाँ आपके पास अराउंड जो एक क्वेश्चन होगा वो आपका फाइव मार्क्स का होगा और एक नेगेटिव मार्किंग होगी। तो आपको ये चीज़ों को ध्यान रखना है कि आप उन्हीं क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें जो कि आपको आते हैं, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग भी है, तो ये भी चीज़ें हमें देखना है। अब चलिए, अब देखिए, अब मैं आपके सामने यहाँ कुछ जो सिलेबस है ये वाला, ये आपका प्रॉपर डोमेन का है। अगर आपको बेटा डी यू में एडमिशन लेना है या फिर ऐसी यूनिवर्सिटीज़ में लेना है जहाँ पे वो मांगता है कि हाँ हिस्ट्री आपको पढ़ा हुआ होना चाहिए, तो आपको डोमेन का पेपर देना ही पड़ता है। और अगर आपके पास ये इन्फॉर्मेशन नहीं है कि कौन सी यूनिवर्सिटी क्या मांगती है, तो बेटा एक बार आप कमेंट बॉक्स में या फिर जो भी हमारा Helpline number है, देखिए ये हमारा Helpline number है, आप कभी भी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन यहाँ पर आप मैसेज कीजिए, हम जरूर, हमारी जो टीम है प्रॉपर वो आपको रिप्लाई देगी। मैं यहाँ ये नंबर लिख देता हूँ nine five eight zero nine double zero five two five. इस नंबर पर आप कभी भी एक ड्रॉप कीजिए मैसेज, हमारी टीम जरूर रिप्लाई देगी। और प्लस ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, इसको भी आप ज्वाइन कीजिए। यहाँ देखिए कैसे हम क्विजेस करा रहे हैं, क्या क्या आप और लर्निंग ले सकते हैं।
तो इसी को मैं डिस्कस कर रहा था कि हाँ, अगर डी यू में आपको एडमिशन लेना है तो आपको प्रॉपर हिस्ट्री का CuET का जो पेपर है डोमेन में वो देना ही होता है। और इसका अगर पैटर्न देख लिया जाए, अगर मैं आपको पैटर्न बताऊं तो देखिए, अगर डोमेन का पैटर्न क्या है, देखिए यहाँ पे आपके पास अराउंड फिफ्टी क्वेश्चंस आते हैं, उसमें से आपको कितने करने होते हैं, फोर्टी क्वेश्चंस आपको करने होते हैं डोमेन में। अब आपने फोर्टी क्वेश्चंस करे, एक क्वेश्चन आपका होता है फाइव मार्क्स का, तो टोटल जो होता है टू हंड्रेड मार्क्स का ये पेपर बन जाता है। और इसमें से हर सवाल पे एक नेगेटिव मार्किंग रहती है अगर आप उसको गलत कर देते हैं तो। तो टोटल जो पेपर है वो बेटा आपका है टू हंड्रेड मार्क्स का। और अगर आपको चाहिए टू हंड्रेड में से टू हंड्रेड मार्क्स, तो आप ज़रूर Krystalall टीम के साथ जुड़िए। Krystalall टीम के जो टीचर्स हैं आपको ज़रूर मेंटोर करेंगे कि यहाँ कैसे क्या किया जा सकता है। कभी भी कोई भी हेल्प चाहिए तो हम सब आपके साथ अवेलेबल रहेंगे। और हमारा जो बेटा जो कोर्स रहने वाला है CuET का, ये कंप्लीट होगा अराउंड चार से पाँच महीने में। तो इस बीच में, क्योंकि आपका जो पेपर रहने वाला है वो मई में रहेगा, तो इस बीच में आपका काफ़ी रिवीजन भी हो जाएगा, मॉक टेस्ट भी हो जाएंगे, प्लस आप चीज़ों को जान सकेंगे यहाँ कैसे कौन से एम सी क्यूज़ को किया जाता है। एम सी क्यूज़ भी अगर आप हिस्ट्री डोमेन के देखेंगे तो वो अलग अलग तरीके से होते हैं। कहीं होता है कि कंक्लूजन बेस्ड आ जाएगा, कहीं असर्शन और रीजनिंग आ जाएगा, कहीं आपको वो डायरेक्टली पूछ लेगा। और मेनली ये चीज़ें आपको इंश्योर करना है कि हाँ कैसे क्या करना है, तो आपको गाइडेंस की ज़रूरत पड़ेगी। तो गाइडेंस के लिए आप ज़रूर Krystalall को ज्वाइन करें। अब देख लेते हैं यहाँ पर थोड़ा सिलेबस का जो डीपली अगर आप देखा जाए तो कैसे बढ़ा जाएगा। तो देखिए, मेनली जो हिस्ट्री में जो सिलेबस है वो कवर करता है क्लास ट्वेल्व। क्लास ट्वेल्व को बहुत अच्छे से कवर करता है। और इसको आप समझने के लिए आप एन सी ई आर टी से, एन सी ई आर टी को आप इसका बाइबल मान सकते हैं। अगर आपको पढ़ना है तो बेटा एन सी ई आर टी को घोल के पी जाइए, वहाँ से हर एक सवाल वहीं से आता है और कहीं से नहीं आता है। बाकी हम आपके साथ हैं, आपको कोई ज़रूरत हो तो आप ज़रूर बताइए। देखिए, यूनिट वन में आपसे पूछा जाएगा, ये कुछ टॉपिक्स हैं। अगर यूनिट्स देखा जाए तो around fourteen to fifteen units पूरे हिस्ट्री डोमेन में है, जो पूरा कवर करता है क्लास ट्वेल्व का हिस्ट्री का सिलेबस। और कुछ ऐसे उसमें चैप्टर्स हैं जो आपको क्लास ट्वेल्व में नहीं पढ़ाए जाते हैं, लेकिन वो CuET के एग्जाम में आते हैं, तो वो भी हम लोग आपको अच्छे से प्रिपेयर कराएंगे। अब देखिए यहाँ पर the story of first cities Harappan archaeology, broad overview आपको देना है कि अर्बन सेंटर्स कौन कौन से रहे। Harappan civilization was mostly urban, ठीक है। तो ये चीज़ें आप वहाँ सीखेंगे कैसे, आपको हम बताएंगे, हम चीज़ें हर एक टॉपिक कवर करेंगे कि आर्कियोलॉजिकल रिपोर्ट क्या रहा मेजर साइट्स पर, डिस्कशन में क्या क्या रहा। ये देखिए, ये आपको ये ऑफिशियल जो है CuET उसका ये सिलेबस दिया है कि हाँ कैसे क्या रहने वाला, क्या डिस्कशन करना है, कैसे क्या रहने वाला है। तो ये चीज़ें मैंने आपसे डिस्कस करी। अब देखिए यूनिट टू में, यूनिट टू में ये हमारा टॉपिक है। देखिए ये जो टॉपिक है इसको आपको डीपली लेना है, हर चीज़ नहीं लेना है आपको, हाँ, लेकिन ये जो टॉपिक्स है इनको घोल के पी लेना है कि हाँ यहाँ से क्या सवाल आते हैं, कैसे आते हैं। मैं आपको हर एक एम सी क्यू के थ्रू, टॉपिक के थ्रू हर चीज़ एक्सप्लेन करूंगा। अभी आज मैं आपको बता रहा हूँ कि हाँ सिलेबस में क्या क्या आता है और कैसे रहने वाला है, ठीक है बच्चों। तो देखिए एक सेकेंड, यहाँ पर हमने खोला हाईलाइटर, ठीक है। तो ये चीज़ें हो जाती हैं कि यूनिट टू में आप देखेंगे तो यहाँ पर मोनली आपको कवर करेगा मौर्यन एम्पायर, मौर्यन एम्पायर को। मौर्यन एम्पायर में हो गए हमारे पास यहाँ पर अशोका, अशोका is major. तो जो टॉपिक्स रहते हैं, ये कुछ टॉपिक्स दिए हैं, देखिए पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक हिस्ट्री क्या है, ब्रॉड ओवरव्यू क्या रहा है जिसमें पॉलिटिकल इकोनॉमिक हिस्ट्री आप पढ़ेंगे। फिर इंस्क्रिप्शंस कौन कौन से रहे हैं, उनको डेसिफर कैसे किया गया है, अशोका के इंस्क्रिप्शंस जो रहे हैं, तो क्या क्या रॉक एडिक्ट रहे हैं, कौन कौन से रॉक एडिक्ट्स रहे हैं, ठीक है। तो हर चीज़ यहाँ से आएगा और कहीं ना कहीं आपको ये हेल्पफुल रहेगा कि हाँ आप कैसे इसको प्रिपेयर करते हैं। तो देखिए अब आगे देखते हैं यूनिट थ्री। अब यूनिट थ्री में भी बहुत सारी चीज़ें हैं और मेनली ये आपका आ जाता है, हमारा जो चैप्टर है महाभारता पे है, महाभारत। तो जो भी यहाँ से एमसीक्यूज वगैरह आएंगे मैं आपको जरूर बताता रहूँगा कि हाँ एमसीक्यूज फॉर्म में भी और चैप्टर का जब स्टडी करेंगे तो अगर मैं आपको बताऊँ तो ये जो भी है, जैसे कि यहाँ पर आ जाता है issues in social history, class, caste, kinship and gender, transmission and publications of the Mahabharata. तो ये कुछ टॉपिक्स हैं जिनको मैं अच्छे से कवर करूंगा। प्लस ये यूनिट फोर है आपका, एक बार आप जरूर इसको रीड कीजिएगा। और ये एक इंपॉर्टेंट यूनिट है जो कि बुद्धिज्म को कवर करता है। बुद्धिज्म और जैनिज्म पे अगर आपको चाहिए तो ये चैप्टर होता है जो यहाँ से सवाल आते ही आते हैं और अच्छे सवाल आते हैं, यहाँ से डीप में पूछता है यहाँ कैसे किसको करा जाए। <clears throat> तो ये चीज़ें हो गई हमारी यूनिट फोर। अब यूनिट फाइव है ट्रेवलर्स के अकाउंट्स पे। ट्रेवलर्स, जो भी ट्रेवलर्स, देखिए विदेश से क्या होता था पहले, अगर कोई आक्रमण आक्रमणकारी आता है तो उसके साथ कहीं ना कहीं कुछ ट्रेवलर्स आते थे जो अपने अकाउंट्स लिखते थे और फिर वहां से इसको ऑब्जर्व करते थे। तो ये चीज़ें रही हैं, जैसे मेगस्थनीज रहा है, मेगस्थनीज ने कौन सी किताब लिखी है, इंडिका किताब लिखी है। इसी तरह हमारे मोरक्को से, मोरक्को से कौन आया था, इब्न बतूता आए थे। और, और यहाँ पर अगर देखें तो गजनी, मोहम्मद गजनी के साथ कौन आया था यहाँ पर, तो हम देखें यहाँ पर आए थे अल्बेरूनी। तो ये कुछ नेम्स हैं जो आते हैं और ट्रेवलर्स रहते हैं। विजयनगर एम्पायर में खास करके बहुत सारे आए थे कि कौन कौन कहाँ कहाँ से आए, तो हम उसको अच्छे से कवर करेंगे और ये चीज़ें फिर हम देखेंगे जैसे जैसे हमारा लेक्चर मूव ऑन करता है। तो ये हमारा हो गया यूनिट सिक्स। और यूनिट सिक्स में देखिए रिलीजियस हिस्ट्रीज क्या रही हैं, भक्ति सूफी ट्रेडिशन की, और ये जो कुछ टॉपिक्स हैं जो यहाँ से हैं। प्लस अगर हम आगे बढ़े तो हमारा यूनिट सेवन आता है हम्पी, यहाँ पर आपका जाता है विजयनगर एम्पायर। तो विजयनगर एम्पायर को आपको काफ़ी डीप में पढ़ना है, खास करके जो डोमेन वाले हैं, डोमेन वाले इन या विजयनगर एम्पायर का जो भी नोट्स होगा हम आपको प्रोवाइड करेंगे। हमारा पी पी टी होगा, हमारा मॉक होगा, रेगुलर आपका मॉक होगा, और ये चीज़ हम इंश्योर करेंगे कि हाँ आपको बच्चों कोई भी प्रॉब्लम ना आए, जो भी आपको कंटेंट चाहिए, जो भी गाइडेंस चाहिए, वो हमारा काम होगा देना। आप बस हमसे जुड़िए और देखिए हाँ आपको हेल्पफुल है नहीं है, नहीं है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, हम उसको और अच्छे से करेंगे। और मुझे विश्वास है कि हमारी जो टीम है, जो हमारे टीचर्स हैं, वो इस इस तरह के हैं कि हाँ उन्होंने बच्चों क्लियर किया है तो आपको अच्छे से पढ़ा सकते हैं। अब देखिए यूनिट एट क्या कहता है। यूनिट एट कहता है यहाँ पर एग्रेरियन रिलेशंस के बारे में बात करता है और इसमें क्या क्या एन अकबरी में खास करके क्या क्या लिखा है, ठीक है। अबुल फजल ने अगर अकाउंट्स दिए हैं तो उसमें क्या क्या है, और क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट सोर्स हो जाता है मुगल पीरियड को पढ़ने का, तो ये सारी चीज़ें भी डिस्कस करेंगे। और मेनली मैं कोशिश करूंगा कि एम सी क्यूज़ लाऊं ज़्यादा से ज़्यादा ताकि आपका रिवीजन हो सके। ये हमारा यूनिट नाइन है जिसमें मुगल कोर्ट के बारे में आपको पढ़ना है और क्या क्या कैसे पॉलिटिक्स होती थी, क्या क्रॉनिकल्स थे, क्या ट्रांसलेशंस रहे, और ख़ास करके अकबरनामा और पादशाहनामा में जो एक्सेप्ट दिए हैं वो भी हम देखेंगे क्या है। ये हमारा यूनिट टेन हो जाता है जिसमें आप कॉलोनियलिज्म पे अब आ जाते हैं और इसमें क्या क्या है देखिए, ज़मींदार, यहाँ से कहीं ना कहीं आपका जो शुरू हो जाता है ये ब्रिटिशर्स का हिस्सा हो जाता है, तो ये आपका हो जाएगा यहाँ से मॉडर्न इंडिया का पार्ट। तो आप अगर अच्छे से देखेंगे सारी यूनिट्स को तो यहाँ पर भी जो यूनिट्स को बांटा गया है वो किस तरह बांटा गया है। सबसे पहले एंशिएंट यूनिट के कुछ चैप्टर्स हैं, then आपके पास मिडवल इंडिया के कुछ चैप्टर्स हैं, एंड then modern India के, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई और इसी तरह हम भी आपको पढ़ाएंगे। यूनिट इलेवन देखा जाए तो यहाँ पर रिवॉल्ट ऑफ एटीन फिफ्टी सेवन को आप अच्छे से पढ़ेंगे और ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं मैं जनरल टेस्ट में भी कवर करूंगा, तो आपका रिकैप वहाँ से भी हो जाएगा। और जो भी टॉपिक होगा मर्ज करने लायक मैं आपको बता दूंगा कि हाँ यहाँ हमने पढ़ा है, आप उसको जाके एक बार देख सकते हैं। कोशिश करेंगे कि आपका जो पूरा सिलेबस है वो टू से थ्री मंथ में मैं कंप्लीट करा दूं ताकि आपके पास रिवीजन का टाइम हो। अगर आपको पीपीटीज़ वगैरह चाहिए तो आप हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि सारा पीपीटी आपको यहीं से मिलने वाला है, ठीक है बच्चों। तो ये हमने देखा कि हाँ यहाँ कैसे रिवॉल्ट हुए और क्या कहाँ से स्टार्ट हुआ एटीन फिफ्टी सेवन का रिवॉल्ट। तो ये सब मैं आपको पढ़ाऊँगा अच्छे से, कौन कौन से लोग थे, झांसी से कौन था और नागपुर से कौन था, कानपुर से कौन था, कौन कैसे ये रिवॉल्ट एंड होता है और उसके बाद क्या ट्रेजिक हिस्ट्री रही है इंडिया की, तो ये सब पढ़ेंगे अच्छे से। और देखो हिस्ट्री को बेटा एज आ स्टोरी आप पढ़ोगे तो कहीं ना कहीं आपको बहुत आसान लगेगा। मैं आपको जिस तरह पढ़ाऊंगा आप उसको देखिएगा, आपको कहीं ना कहीं लगेगा हाँ सर ने मेहनत करी है, तो आ बच्चों वो आपके अंदर भी दिखने लगेगा कि जो सर मैं ट्रिक्स दे रहा हूँ, मैं जो आपको वेज दे रहा हूँ, जो न्यूमोनिक्स में पढ़ा रहा हूँ, आप उसको एक बार रिवाइज ज़रूर कीजिएगा। रोज़ आप पढ़ेंगे तो इससे ये होगा कि हाँ आप रिकैप कर सकेंगे, क्योंकि जो ये सब्जेक्ट है हिस्ट्री, इसको आपको रिवीजन बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। तो देखिए यूनिट ट्वेल्व में आपका जाता है कॉलोनियलिज्म पे, और इसमें क्या है टाउन प्लानिंग के बारे में आप देखेंगे तो ये सारी चीज़ें हैं। और मैं आपको ज़रूर नेक्स्ट लेक्चर से स्टार्ट करेंगे तो हम वहाँ से इनको डीपली स्टडी करेंगे। और ये हमारा यूनिट थर्टीन हो जाएगा जो कि गांधी को कहीं ना कहीं अच्छे से कवर करता है। तो बेटा अगर आप हिस्ट्री का ये जो सिलेबस है ये पढ़ते हैं तो आपको कंपटीशन में भी बहुत हेल्प मिलने वाला है। आ, मैं कोशिश करूंगा कि इस तरह से बनाया जाए कि मेनली जो हमारा जो टारगेट है C U E T two zero two four उसको बहुत अच्छे से क्रैक कर सकें, two hundred out of two hundred ला सकें। तो ये हमारा, आप देखिए, ये हमारा एक हो जाता है यूनिट फोर्टीन जो कि पार्टीशन को डिस्कस करेगा कि कैसे वहाँ पर क्या पार्टीशन हुआ, क्या क्या इवेंट्स हुए, हिस्ट्री क्या थी नाइनटीन फोर्टीज़ के आसपास। तो ये हमारा देखिए लास्ट यूनिट मेरे हिसाब से है, ये फिफ्टींथ यूनिट है जो कि मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को डिस्कवर करता है। बी आर अम्बेडकर का क्या रोल रहा और उन्होंने कैसे चीज़ों को ऑर्गेनाइज करा गया, हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, क्या डिबेट्स हुए, कैसे हुआ। तो देखिए ये सारा जो सिलेबस है ये आपका फिफ्टीन यूनिट्स में है और ये फिफ्टीन का फिफ्टीन यूनिट्स मैं आपको कवर कराऊंगा। अगर मैं आपको एक टाइमलाइन दे दूं तो मैं कहीं ना कहीं यूनिट वन से स्टार्ट करूंगा और फिफ्टीन यूनिट्स दूंगा। तो सबसे पहले बेटा मैं जनरल टेस्ट को पढ़ाऊंगा। जनरल टेस्ट के साथ ही हम कवर करेंगे अपना यहाँ पर हिस्ट्री का डोमेन, हिस्ट्री का डोमेन, क्योंकि कई बच्चे होंगे अगर हिस्ट्री डोमेन को मैं अच्छे से डीप में पढ़ाऊंगा और जो जनरल टेस्ट रहने वाला, क्योंकि यहाँ से इस तरह के सवाल नहीं आते हैं, तो मैं कोशिश करूंगा कि जनरल टेस्ट को मैं जल्दी से जल्दी कवर कर सकूं ताकि हम हिस्ट्री डोमेन को पढ़ सकें। और जो भी बच्चे हिस्ट्री ले रहे हैं या पढ़ रहे हैं तो वो ज़रूर इन लेक्चर्स को देखें, ये आपका एज अ बेस काम करेगा आपके हिस्ट्री डोमेन के सब्जेक्ट के लिए। आपको लगेगा कि हाँ सेकेंड टाइम में आप रिवाइज करेंगे तो ये आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है कि हाँ कैसे इसको मैनेज किया जाए। तो एक बार मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि देखिए अगर हम बात करते हैं कि C U E T general test, खास करके जनरल टेस्ट, और फिर उसके साथ हमारा आता है दूसरा चीज़ डोमेन। तो जो बच्चे इसकी तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए तो लेक्चर बहुत जल्दी आ जाएगा, और जो बच्चे इसके लिए तैयारी कर रहे हैं वो आप लोग जुड़िए हमसे, और आपको लगता है कि हाँ सर हमें अलग से थोड़ा और आप स्टार्टिंग से कराइए, तो मैं कोशिश करूंगा टाइम निकालने की, क्योंकि देखो हम लोग भी स्टूडेंट्स और हम भी पढ़ रहे हैं कहीं ना कहीं चीज़ों को, तो <clears throat> जितना टाइम हो सकेगा मैं कोशिश करूंगा कि आपको कवर करा सकूं। और स्टार्टिंग तो हम जनरल टेस्ट से ही करेंगे और फिर हम आगे जाएंगे यहाँ पर डोमेन सब्जेक्ट की तरफ। बाकी ये है कि अगर आपको डायरेक्ट हमसे कनेक्ट होना है तो आप हमारे इस टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कीजिए और इस पर आप मैसेज कीजिए। हमारा एक बच्चा फ्री बैच भी चल रहा है, जिसको लगता है कि हाँ डेडिकेटेड होके आपको मेंटरशिप चाहिए, आपको गाइडेंस चाहिए कि कैसे क्या करना है, तो आप ज़रूर इस नंबर पे आप मैसेज कीजिए और हमारी टीम आपको कांटेक्ट करेगी और फिर स्पेसिफिक व्हाट्सएप जो बैच है हमारा वहाँ पर आपको ऐड किया जाएगा और हम पर लोग पर्सनली आपको मेंटोर करेंगे। तो ये सारी चीज़ें आज के रही हैं और ये जो फिफ्टीन यूनिट्स है ये इंपॉर्टेंट है, और इसको हम अगर कहें तो फिफ्टीन यूनिट्स को अगर मुझे कराना है तो तीन से चार लेक्चर तो मुझे लगेगा ही हर एक यूनिट पे, तो अराउंड सिक्सटी लेक्चर्स मैं आपका लूँगा हिस्ट्री को लेकर, और कोशिश करेंगे कि इसको जल्दी से जल्दी कंप्लीट करा जाए। काफ़ी डीप मैं कराऊंगा, आप ये मत सोचिएगा कि सर जल्दी जल्दी भागेंगे क्योंकि टाइम नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आपको ये मैं इंश्योर करूंगा कि हाँ ये हमारा जो है सिलेबस जनरल टेस्ट का और CuetDomain का, इसको मैं आपको अच्छे से कराऊंगा। ये नहीं होगा कि बाकियों की तरह कि हाँ यार करा दिया फॉर्मेलिटी, नहीं ना, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं होगा। और अब एट the end आज के लिए इतना ही था, ये सिलेबस का डिस्कशन था। अगर आपको कोई और चाहिए लाइक कि कैसे क्या रहे, पैटर्न तो मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है कि हाँ कैसे क्या रहने वाला है। बाकी अगर आपको लगता है कि कौन सी यूनिवर्सिटी में कहाँ एडमिशन लेना चाहिए, इसका वीडियो चाहिए, आपको गाइडेंस चाहिए, तो ज़रूर आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में या कहीं पर भी, हम आपको उस तरह का कंटेंट भी देने की कोशिश करेंगे। क्योंकि आपके पास अगर इन्फॉर्मेशन ही नहीं है कि आपको तैयारी किस चीज़ की करना है, बस आप पढ़े जा रहे हैं, तो फिर उसका कोई रिजल्ट नहीं निकल के आएगा। कोशिश कीजिएगा, अगर हम लोग आपको सिलेबस हमने आपने आ, हमने करवाया कोई टॉपिक, समझ लीजिए कोई टॉपिक हमने करवाया, तो आ, बच्चों ये कोशिश करना कि इसका रिवीजन आप करो और फिर उसका एम सी क्यू आप ज़रूर लगाओ। इससे क्या होगा कि आपको फ़ायदा होगा रिवाइज करने में। अगर आपका रिवीजन नहीं होगा फ्रॉम the day one, मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे तो ये होगा कि आप भूल जाएंगे चीज़ों को, फिर वो रिजल्ट नहीं आ पाएगा जो आ सकता है। तो कोई भी क्वेरीज हो तो आप इस ईमेल पर मैसेज कर दीजिए, हमारी टीम आपको जरूर कांटेक्ट करेगी। Krystal all queries at Gmail dot com, ये हमारा टेलीग्राम का लिंक है, यहाँ आप ज्वाइन कीजिए। यहाँ पर रेगुलर बेसिस पर क्विजेज होता है, प्लस ये हमारा Helpline number है, कोई भी डाउट कुछ भी हो तो आप डायरेक्टली यहाँ कनेक्ट कर सकते हैं। और कोई भी फ्री बैच के लिए, जो हमारा फ्री बैच मैंने आपको बताया, अगर आपको उसका चाहिए तो आप मैसेज कीजिएगा, हम डायरेक्टली आपको ऐड कर देंगे वहाँ पर। तो ठीक है बच्चों, आज के लिए that's it. अगला लेक्चर हमारा लेक्चर वन रहने वाला है, जो कि एंशिएंट हिस्ट्री को कवर करेगा, प्री हिस्टोरिक पीरियड प्लस उसके साथ साथ हड़प्पन सिविलाइजेशन को हम देखेंगे कि यहाँ वहाँ से क्या क्या सवाल आते हैं और कैसे आते हैं। और आज के लिए thank you, signing off this side Pushpendra Singh, your teacher, friend, mentor. Thank you.